नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आपको बता दें कि चार जनवरी के शुब दश बजशे जियां दोस्तों ये शुमशे आपके जुनकाल में बड़े चुमतकार होने वाले हैं दोस्तों दरशुल आपके जनकाल के लिए बता दें कि ये शुम का इसारा बहुती शुब मिल रहा है और इनके कारण आपके जुमकाल में ये शुब घटनाएं होने वाली हैं वे घटनाई होने वाली है जिने जानक कर आप खुशी शे जूम उठेंगे यो कहें तो शारा परिवार यश्मे खुशी में शाराब उर रहेगा जे दोसों और यश्मे शे आपका नेवल यश्मे भी बहुती शुखमाई रहने वाली हैं क्योंको दोसों आपको बता दे कि य महाँवली हैनमाण जग के शरवाल शे आपके शुभ परकार के कश्चो का निवार नहोगा कई चेत्रों में यश्मे आपके रुके कारियों में विरिद्य होंगी गर고ति दंगिया खथमें तो सबस्यूसुँर्द बीश्यस पात यह है कि यश्मे आपको आपका कर्मों का बखल मिलीगा और आपके राश्ते से शर्मि परकार की दुश्वन हटने वाले हैं, आपके जो इन्मिंकाल से शर्मि परकार कि जो भी दुश्मन आपको शमय Diet concerned और आपका शमए बहुत है नहीं वाल है, जै डोस्तों तो यश्मि मेर गरों के सितीं तो दोस्तों इन शबी मौके से आपको उंचेत रह सकते हैं इसलिए दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें इनमें आप शबी महत पुझार कारे को जानेंगे कि आशमेर आपको किन-किन चित्रों को लेकर शावधारी नह बाखेगा उश्रे पहले दोस्तों जो भक्त वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय हनुमान लिखेगा गुरुजी का और महावली हनुमान जी का शीरदा शिरबात राप करेगा तो दोस्तों जरू लिखेगा और यदि आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश करके और पर्स लेट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहरम करते हैं दोस्तों यश में जीवन के प्रति आपका शकात्मक दिश्टी कौन बना रहेगा आपका रहन शाहन तदा बोलजाल का तरीका जो है सबी लोगों का ध्यान आपके तरफ आकर्शित करेगा घर में भी कोई शुब मंगलिक कारे शंपन होने जैसी योजनाय बनेगी विद्या साम में ज्रतबाजी ना करें नकात्मक प्रविडिती के लोगों से दूरी बना कर रहें दोस्तों उनके विजश्टी आपके मन शोमान पर आचा सकती है तो इन बातों पर आपको यश में गौर करना चाहिए और इसको प्राहत दोस्तों में आपके लिए आपको बता दें प दोस्तों फिलाल याश में अपने मार्क पर अकेले चलने के लिए ही मन को त्यार रखें इसको प्रांदों से यह आपके लिए जो समय होंगी दोस्तों आपको बता दें कि दिंचरिया में कुछ और परताशित बदलाओं की महसूस करेंगे आप हर प्रस्तित का मुकाबला हि बात की स्थिती भी उत्पर हो शकती है इसलिए संयम रखें अपनी छमता से अधिक काम करने से आप बचें यह निकासर आपके स्वास पर पढ़ सकता है दोस्तों काम के बीच बीच में अराम भी लेना आपके लिए उचित होगा पुरानी नकार्टमान में रहकर आपको मुल्गन करने में ही बर्वाद करें जिन बातों में बदलाव लाने की हुशरता है उन बातों पर काम करना जिशन में अत्यां आवशर होगा आपको बदा दे की अपने वक्त को बरवाय ना करते लिए अपने लक्षियों को प्राप्त करने के जैस्मी आपको जब्स होगी शमाजिक तताराई नितिक कार्य में अपना वच्चसवर बढ़ाने से समय आपका उत्तम होगा इसको प्रांदोस येश में संतान की पढ़ाई से समधित कुछ चिंता रहेगी अजनेवी लोगों पर भरुशा ना करें ध्यान रखें कि आलस हुआ फिर बहुत अधिक सोच जा करने से ही शमय वर्थ हो सकता है तो दोस्तों इनसे बचें इससे आपके कार्चमता भी प्रवाईत होंगी इसको प्रांदोस येश में नई लोगों के शाथ जान पहचान बढ़ाते शमय सदकता रखने की भी आवशकता होगी गलत वक्तियों का शाथ परचे होना आपके ल प्रवार होगा फिर शमद्यों के लिए शमय निकालेंगे तदा खुश्णमा शावे होतित होगा आपकी कारी को शलता दोवारा उम्मीद से ज्यादा आपको लाव होगा आपको बदा दें कि पिछले को शमय से चल रही अस्त वयत जिंतरिया से आपको रहत मिलेगी इसको दोस्तों किसी वी परकार की यात्रा करने से परेज करें कुछ विरोधी आपके लिए विपरीत प्रस्तुतियों बना शकती है इसलिए दोस्तों यश्व में किसी पर अधिक विस्वास ना करें रहें और दोस्तों यश्व में घर के किसी सदस के स्वास को लेकर चिंता भी द्रह सकती है इसको भराद से यसे में आपके लिए जम्होंगी दोस्तों आपको वदा दें कि आपका रिक्तर वक्त परिवार की लोग और व्यक्तिकत रिलेस्ट्टी को ठीक करने में ही वहतित हो शकता है यकुद निहीं की वजर्शी आपको मार्सिक श्माधान तो प्राप् तो दोस्तों ये श्रम में वाईशाहिक गतिदियों घर परी रहकर सुजरूरूर से किर्णित करते जाएंगे फोन और संपरकों के माध्यम से सब ववस्ता हो जाएंगी आपको बदा दें सेर्स आदी में निविश करने का उत्तम श्रम होगा प्रन्तु उसके पारे में उचित जानकारी आवशे ले लें इसको प्राण दोस्तों ये श्रम में आपके केरिर के लिए जोसे मोंगे आपको उता दें कि दोस्तों ववववपारिक गतिदियों में शुधार भी आएगा सिर्फ थोड़ी सी सूजबुच से आपको काम लेने की जरुत होगी याश्रम में उपलवदियों वाला श्रम होगा योजनाबत तरिके शे अपने कालियों का जाम दे इसको प्राण दोस्तों आर्थिक जती तो आपको ये श्रमें बहतर होंगी ही प्रंदू आपका जो घर का महौल में उनमें भी शुदह राएंगी इसको प्रांदों से यश्व में आपके के लिए जो समोंगे आपके वाववशाय करी समोंगे आपको बता दें कि दोस्ते यश्व में आर्थिक मामलों में कुछ मनन वाफिर चिंतन करने की भी जरूत हो जो समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि काल चुतर में आपका प्रभाव का वापिर दवद्वा बना रहेगा नए और भी आपको मिलेंगे अपनी उच्टनाव को गुपत रखें इस बात पर आपको यश्व में घौर करना चाहिए तथा अपने काम की क्वैलिटी को ही और दिख बहतर बनाने की प्रयाश करना चाहिए किसी वरिष वक्ति की राय आपको श्मय वह श्याय की निरले लेने में शायक सावित करेंगे तो उनकी श्राइश में आप ले सकते हैं इसको प्रांदों से यश्व में अगर आपकी लव लाइब को लिगर बात करें तो पारेवरिक जीवन के लिए दोस्तों आपको बदा दे कि यश्व में आपके लव लाइफ में बहुत अच्छा श्मंद रहेगा पति पंदे के श्मंदों में मजरता रहेंगी दोनों एक दूसरे के लिए बात वह पिर सलाको अमयत देंगे प्रम्तु वर्थ के प्रेम श्म बातों को नजरनदाज करें प्रेम श्मंदों की भावना जो है परधान बने रहेंगे इसको प्रांदोस्तों यश्व में आपके लव लाइफ के लिए आपको बदा दे कि दोस्तों में पारवरिक श्रदुस्तों की बीच उच्छी तालमिल भी रहेगा घर के महौल में श् परिशान करेंगी बादी अस्वा बासी भोजन खाने से परिश करें इसको प्रांदोस्तों यश्व में आपके स्वास के लिए दोस्तों आपको बदा दें चाती से समय कुछ परिशानी होगी परन्तों यह मौसमी बदलाव को जासे हो सकता है शर्दी से अपना उचीत बच देंगे दोस्तों जरूरी निपर ध्यान दे आपके स्वास के लिए बैतर शावित होंगे वर्षके साथ दूस्तों यह श्व में अगर आप शाहतनी को रखेंगे तो स्वास आपका उत्तम रहेगा रहीगा हलकी भुल की अमोश्मी परिशानियां आपको हो सकती है जराशि पर दिहांदी